नमस्कार, मैं doctor Apurva Sharma, consultant neurology, Manipal hospital, Palam Vihar, Gurgaon. आज हम बात करेंगे brainhealth के बारे में। सो, जैसे फिज़िकल हेल्थ हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, फिज़िकल हेल्थ की इम्पोर्टेंस आप सबको पता है। अगर आपका शरीर फ्लेक्सिबल है, स्ट्रॉन्ग है, तो आप दिन के सारे काम बिना थकान के कर सकते हैं और जीवन जीवन जीने में एक अलग सा आनंद महसूस होता है। वैसे ही brainhealth भी इम्पॉर्टेंट है। brainhealth अधिक मात्रा में हमें तब रेलेवेंट होता है जब हमारी उम्र बढ़ती है। जैसे जैसे हर दशक बढ़ता है वैसे वैसे brainhealth deterioration का संभावना बढ़ती है और स्पेशली सिक्सटी के एज के बाद जब इंसान रिटायर हो जाता है, या अभी कुछ इंस्टीट्यूट्स में, कुछ ऑर्गेनाइजेशन में सिक्सटी फाइव का कट ऑफ है। पोस्ट रिटायरमेंट जब ब्रेन उतना अच्छा चैलेंज नहीं एक्सेप्ट करता, रूटीन लाइफस्टाइल, मोनोटोनस एक्टिविटीज़ में brainhealth अक्सर सफ़र करते हैं। brainhealth के बिगड़ने के और भी कई कारण हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर होना, जिस वजह से छोटी छोटी ब्रेन की आर्टरीज़ अंदर से नैरो हो जाती हैं और उस वजह से एंड ऑर्गन, जो ब्रेन के छोटे छोटे से सर्किट्स हैं कई जगह पे, वो सफ़र करते हैं और उनमें इस्केमिक स्ट्रोक हो सकता है। दूसरा कारण है हाई ब्लड शुगर। डायबिटीज़ केवल ब्रेन ही नहीं बल्कि शरीर के ज़्यादातर अंग को ख़राब करते हैं। मेजर रीज़न इनमें वैस्कुलर इंजरी या वैस्कुलोपैथी के कारण होता है, यानी disease of the small blood vessels. High cholesterol, smoking, drinking, बहुत ज़्यादा नॉनवेज, तला चिकना खाना, ये सब भी कई कारण होते हैं brainhealth deterioration के। uh, इसके अलावा अगर मोनोटोनस लाइफ है, ये जिसमें कि इंसान सुबह से शाम तक एक हल्का सा एक नियम ही बांध के बैठा है और कोई भी चैलेंजिंग एक्टिविटी या कोई एंटरटेनिंग एक्टिविटी नहीं कर रहा, तब भी brainhealth टाइम के साथ ख़राब होती है। सो, हम इसमें क्या कर सकते हैं जिससे कि हमारा brainhealth deteriorate ना करे और हम अपने जीवन को उतने ही अच्छी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं जैसे एक गुड फिजिकल हेल्थ वाले इंसान महसूस करता है। सो, सबसे इम्पॉर्टेंट है स्मोकिंग, ड्रिंकिंग को कम्प्लीटली स्टॉप करना है। ब्लड प्रेशर को every week twice twice a week, हफ्ते में दो बार ज़रूर रिकॉर्ड करना है। शुगर अपने डायबिटोलॉजिस्ट या फिजिशियन से मिलके जैसे जैसे वो रिकमेंड करते हैं वैसे रिकॉर्ड करके मैनेज करना है। कोलेस्ट्रॉल एनुअल चेकअप होना चाहिए एटलीस्ट। इसके अलावा फिजिकल एक्टिविटी से भी brainhealth improve करता है। So at least one twenty minutes a week, यानी कि लगभग दो घंटे से ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी होना चाहिए।
और आप डाइट में फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को इंक्लूड करें, तला चिकना चीज़ कम से कम कर दें और अपने खाने पीने का टाइमिंग एडजस्ट कर लें जिससे कि बहुत एरेटिक टाइम शेड्यूल ना हो। इसके अलावा अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो हम बताते हैं कि ब्रेन के कई सर्किट्स हैं, हर एक को इंडिविजुअली एक्टिवेट करने के लिए एक तो हम कहते हैं मैथमेटिक्स या गणित के सम करने हैं। अगर आसान में बताएं तो class five to class seven के मैथ्स का वर्कबुक आप कर सकते हैं सुबह नौ से ग्यारह बारह के आसपास। दोपहर को हम बोलते हैं कि हफ्ते में तीन दिन साइनॉप्सिस बनाइए, यानी जो भी आपने आर्टिकल न्यूज़पेपर पढ़ा है उसको अपने ही शब्दों में पैराफ्रेज करके एक अपना छोटा सा जिस्ट बनाइए जिसे हम साइनॉप्सिस भी कहते हैं। रीडिंग, राइटिंग ऑब्वियसली हेल्प करेगा। ड्राइंग यानी चित्रहारी, ये करने से भी आपका ब्रेन एक्टिव रहता है। इसके अलावा अपने दोस्तों से, सगे संबंधियों से ज़रूर मिलना है। हफ्ते में एटलीस्ट दो बार सोशलाइज करना ज़रूरी है। इन सब चीज़ों का ध्यान रखते तो हमारा brainhealth उतने ही क्षमता में ऑप्टिमल रहेगा और हम अपने आगे का जीवन एंजॉय कर पाएंगे। धन्यवाद।